हेलो दोस्तों, स्वागत है government education में। मेरा नाम है जितेंद्र, आप सभी का स्वागत करता हूं। तो चलिए गाइज, हम आगे मैथ्स के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जो कि आपको मिक्स क्वेश्चन हम इसमें कर रहे हैं और ये आपके हर एग्जाम के लिए जो है बेनिफिशियल रहेंगे, चाहे आप SSC, रेलवे और स्टेट लेवल के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हों, तो हर एग्ज़ाम के लिए आपके लिए ये बेनिफिशियल रहेगा। ओके, ये हमारा फोर्थ पार्ट है और चलिए तो हम सीधा सीधा जो है वो क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है कि एक होम थिएटर सेट उनचास सौ पचास का है, यदि उस पर 20% और 15% की दो क्रमागत छूट दी जाए तो उसका विक्रय मूल्य क्या होगा। उसकी जो प्राइस है, कॉस्ट प्राइस है उनचास सौ पचास है, मान लो यहाँ पर दी हुई है उनचास सौ पचास। अब इस पे हम जो है वो दो क्रमागत छूट देंगे जो कि 20% और 15% की रहेगी, तो उसके बाद जो हमारी जो प्राइस निकलेगी वही हमारा सेलिंग प्राइस होगी। ओके, तो हम निकाल लेते हैं। देखिए 20% का जो है वो फ्रैक्शन देखा जाए तो कितना होता है, एक बटा पाँच। अगर हम जो है वो छूट दे रहे हैं तो कितनी की दे रहे हैं, एक की दे रहे हैं, तो चार बटा पाँच से हम मल्टीप्लाई करेंगे। इसी तरीके से हम पंद्रह परसेंट का फ्रैक्शन देखेंगे तो पंद्रह परसेंट का फ्रैक्शन करोगे यहाँ पर तो ये हो जाएगा तीन बटा बीस, तो तीन की इसमें हम छूट रहे हैं तो सत्रह बटा बीस ये हो जाएगा। तो इसका हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से देखिए हमारा आंसर क्या निकलेगा, four nine five zero into four by five into seventy by twenty. तो यहाँ से देखिए जीरो से जीरो काट देता हूँ, टू से ये कट जाएगा, पाँच से ये कट जाएगा, नाइन्टी नाइन टाइम्स, ठीक है, और सत्रह दूनी चौंतीस, तो चौंतीस में हम निन्यानवे का गुणा करेंगे तो क्या करो, इसको आप हंड्रेड कर दो, हंड्रेड माइनस वन कर सकते हैं हम इसको, निन्यानवे ही होता है, तो इससे हमें आसानी होगी मल्टीप्लाई करने में। तो देखिए चौंतीस सौ में इसका मल्टीप्लाई करूँगा सौ में तो चौंतीस सौ ये हो जाएगा और माइनस ये चौंतीस हो जाएगा, तो चौंतीस सौ में मैं चौंतीस का माइनस कर देता हूँ तो सिक्स सिक्स थ्री थ्री, तो तैंतीस छियासठ जो है इसका आंसर आ जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। आसान सा क्वेश्चन था। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ है। देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है कि यदि x का पंद्रह परसेंट वाई के दस परसेंट का तिगुना है तो x अपॉन वाई की किसकी वैल्यू जो है वो बराबर होगी। इसके हमें जो है वो x और y का रेशियो पूछा गया है। तो क्वेश्चन के हिसाब से हम क्वेश्चन को जो है वो डील करेंगे। देखिए x जो है वो पंद्रह परसेंट बराबर बाई के दस परसेंट का कितना तिगुना है। तो तीन से मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तो दोनों बराबर हो जाएंगे, क्योंकि ये जो है वो इसका तीन गुना है। तो अगर मैं तीन का मल्टीप्लाई इसमें कर देता हूँ तो दोनों बराबर होंगे। तो यहाँ से देखिए परसेंटेज से परसेंट ये कट जाएगा, बाई नीचे पहुँच जाएगा इधर और पंद्रह यहाँ पर नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो पाँच फाइव टाइम्स ये चलाएगा, तीन पंजे पंद्रह और पाँच दूना दस, तो दो बटा एक जो है इसका आंसर आ जाएगा। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि यदि किसी पुस्तक विक्रेता ने पाँच सौ पाठ्य पुस्तक कितने में बीस हज़ार रुपये में खरीदी हैं, ओके, और वह उन्हें ऐसे लाभ पर बेचना चाहता है ताकि उसे पचास पुस्तकें निःशुल्क पढ़ें, उसे कितने प्रतिशत लाभ पर अपनी पुस्तकें बेचनी चाहिए, ठीक है। तो ये कहा गया है। टोटल अगर देखा जाए तो कॉस्ट प्राइस जो है वो पाँच सौ बुक की कितनी है, बीस हज़ार है। अगर हम देखें कि पचास बुक की पुस्तकों की जो है वो कॉस्ट प्राइस कितनी होगी, तो देखिए पाँच सौ की जो है वो कितनी है, बीस हज़ार है। एक की कितनी हो जाएगी, चालीस हो जाएगी। तो पचास की कितनी हो जाएगी, पचास में मल्टीप्लाई करूँगा इधर भी तो इधर भी, तो कितना हो जाएगा, दो हज़ार। तो जो दो हज़ार जो रुपये है वो पचास पुस्तकों का हो रहा है, जो कि हमें निःशुल्क पढ़नी पड़नी चाहिए, क्योंकि ये भी हमारा जो है वो अगर मैं इसमें बीस हज़ार में दो हज़ार जोड़ देता हूँ तो जाहिर सी बात है मुझे पचास जो बुक हैं वो फ्री में पता पड़ जाएंगी, ठीक है। तो फ्री में जो है पचास बुक मुझे पड़ जाएंगी। तो टोटल जो देखा जाए पाँच सौ बुक की अगर सेलिंग प्राइस जो होगी वो कितनी होगी, बाईस हज़ार, ओके। तो बाईस हज़ार हमारी सेलिंग प्राइस हो गई, लेकिन हमें गेन कितने का करना है, गेन जो है वो कितने में, बीस हज़ार से करना है। तो कितने का, दो हज़ार का जो हमें प्रॉफिट हो रहा है, इसमें दो हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है, कितने पर, बीस हज़ार पर। परसेंटेज निकालना है इंटू हंड्रेड, तो यहाँ से देखिए तीन जीरो से जीरो, ये टेन टाइम्स चला जाएगा और ये भी टेन टाइम्स चला जाएगा, तो कितना आ जाएगा, दस परसेंट जो है वो हमारा प्रॉफिट हो जाएगा अगर हमें जो है वो पचास पुस्तकें निःशुल्क पढ़नी चाहिए, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। I hope समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, देखिए दूसरा भी आप कर सकते हो। ये प्राइस छोड़ो, ये बीस हज़ार जो है वो प्राइस छोड़ो, पाँच सौ बुकें, इन पाँच सौ बुकों में से हमें पचास जो है वो हमें फ्री चाहिए, ठीक है। तो जाहिर सी बात है जो पचास जो चाहिए उसका हमें प्रॉफिट हो रहा है, पाँच सौ पर हो रहा है, ठीक है। तो पचास जो है वो प्रॉफिट हो रहा है पाँच सौ पर, इंटू हंड्रेड करेंगे तो यहाँ से भी देखिए हमारा दस परसेंट जो है वो प्रॉफिट निकल आएगा। तो ऐसे भी आप कर सकते हो। ये जो बीस हज़ार वैल्यू दी है तो इसे भी आप, इसका कुछ देने का मतलब नहीं है, तो दोनों तरीके से आपको जो अच्छा लगे उस तरीके से कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, कि किसी व्यक्ति ने वेतन का 20 परसेंट भाग किराए पर खर्च किया, 60 परसेंट भाग जीवन यापन पर खर्च किया, 10 परसेंट भाग वह बचत करता है और वह शेष 30 बच्चों की शिक्षा पर खर्च करता है, तो उसका वेतन कितना है। यहाँ पर मैंने माना कि 100 परसेंट जो है वो उसका वेतन है, इसमें से कितना 20 परसेंट जो है वो किराए पे खर्च कर रहा है, 60 परसेंट जो है वो जीवन यापन पर खर्च कर रहा है और 10 परसेंट जो है वो बचत कर रहा है। तो उसका टोटल देखोगे खर्चा कितना हो गया यहाँ पर 90 परसेंट। तो 100 में से 90 परसेंट खर्च कर चुका है, तो बचा कितना 10 परसेंट। अब जो शेष बचा हुआ 10 परसेंट है वो 30 बच्चों पर शिक्षा पर खर्च कर रहा है। तो देखिए यहाँ पर 10 परसेंट जो है वो 30 बच्चों पर खर्च कर रहा है। हमें निकालना है कि वो टोटल जो है वो उसका कितनी वेतन था। तो हंड्रेड हंड्रेड परसेंट माना था हमने, तो अगर मैं यहाँ पर देखिए एक की एक परसेंट की वैल्यू तीन है तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ पर तीन सौ। तो बस यही हमारा आंसर आ जाएगा कि तीन सौ जो है वो रुपये उसका वेतन था पूरा। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए ये वाला क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि 2000 पर रेट 75, ओके, पिचहत्तर प्रति हजार वार्षिक दर पर दो वर्षों का साधारण ब्याज क्या होगा। तो क्वेश्चन थोड़ा यहाँ पर कंफ्यूजन वाला है कि यहाँ पर रेट हमें कैसे पता पड़ेगी। तो रेट हमें पता करनी है तो हमें ये 75 जो दिया हुआ है उसको हमें पहले रेट जो परसेंटेज के परसेंटेज में कन्वर्ट करनी पड़ेगी। अब वो हम कैसे करेंगे, देखिए रेट जो है वो कितना दिया हुआ है 75 प्रति हज़ार रुपये वार्षिक, तो प्रति हज़ार रुपये, ओके, इंटू हंड्रेड करेंगे तो परसेंटेज में कन्वर्ट हो जाएगी। तो यहाँ से देखिए कितनी आ जाएगी हमारी सेवन पॉइंट फाइव। तो सेवन पॉइंट फाइव जो है हमारी ये दर है, रेट है। तो बस अब हम यहाँ से निकाल लेंगे सिंपल इंटरेस्ट। सिंपल इंटरेस्ट बराबर होता है प्रिंसिपल जो कि हमें दो हज़ार दिया हुआ है, रेट दी हुई है सेवेंटी फाइव, सेवन पॉइंट फाइव और दो वर्ष के लिए अपॉन हंड्रेड। तो यहाँ से देखिए एक जीरो से एक जीरो ये बढ़ जाएगा, तीन जीरो से तीन जीरो ये कट गया, पिचहत्तर इंटू चार, ओके। तो यहाँ से देखिए सेवेंटी फाइव इंटू चार करोगे तो कितना हो जाएगा बीस, दो अट्ठाईस और दो तीस, तो इसका आंसर हो जाएगा तीन सौ। तो सिंपल इंटरेस्ट हमारा निकला तीन सौ, जो कि सेकंड ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये वाला क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि यदि त्रिभुज ए बी सी सोलह सेंटीमीटर भुजा वाला समबाहु त्रिकोण है तो त्रिकोण की ऊंचाई बताइए।
तो देखिए यहाँ पर समबाहु त्रिभुज है, रोम्बस है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, सॉरी रोम्बस नहीं इक्विलेटरल ट्रायंगल है। तो इसकी तीनों भुजाएं जो है बराबर रहेंगी, यानी ये वाली, ये वाली, ये वाली, जो कि हमें कितनी दी हुई है, सोलह दी हुई है, ये ये भी सोलह और ये भी सोलह। ऊंचाई हमारी ये वाली होती है जो कि एच मानी हमने। अब हम जब निकालते हैं त्रिभुज का क्षेत्रफल जो निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं, one by two into base into height, इस तरीके से निकालते हैं बिल्कुल। अब हमें देखिए जो समबाहु त्रिभुज का एक क्षेत्रफल सीधा डायरेक्ट आपको फॉर्मूला याद हो तो क्या होता है, root three by four into A square, ये होता है समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो यहाँ पर देखिए वन बाई टू पहले तो यहाँ से बाहर निकाल लीजिए, तो वन बाई टू तो ये आ जाएगा और ये यहाँ से आ जाएगा, तो one by two root three into A, तो ये उसकी ऊंचाई होती है। आप सीधा सीधा याद रखना कि जो समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई होती है root three by two into A होती है, ठीक है। तो ये डायरेक्ट याद रखना है। अब हमें पता है कि ए जो है वो सोलह दिया हुआ है, तो हम इसकी जगह सोलह रखेंगे, तो root three by two into सोलह, तो यहाँ से देखिए एट, तो कितना आया एट रूट थ्री जो है वो इसकी ऊंचाई होगी। इसका आंसर आ जाएगा सी ऑप्शन, यानी third option, eight root three centimetre. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये वाला क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि आपको एक त्रिभुज दिया हुआ है ए बी सी, जिसका परिकेंद्र दिया हुआ है ओ, यदि ए ओ बराबर आठ सेंटीमीटर है तो बी ओ की लंबाई बताइए। अगर आपको इसकी प्रॉपर्टी याद है तो आप इसे बिना देखे ही जो है वो, मतलब बिना देखे नहीं, बिना कॉपी पेन चलाए हुए सीधा आप इसका आंसर लगा सकते हो। मैं आपको इसकी प्रॉपर्टी बता देता हूँ कि क्या होता है कि जब भी आपको त्रिभुज दिया हो उसका परिकेंद्र दिया होता है, तो ये तो ये दिया हुआ है हमारा त्रिभुज, इसका जो परिकेंद्र रहता है यहाँ पर जो साइड होती हैं तो इस पर परपेंडिकुलर रहता है और यहाँ पर भी रहता है और यहाँ पर भी रहता है, तो ये परपेंडिकुलर रहता है, याद रखना है, डिवाइड करता है इक्वल पार्ट में। तो ए बी और सी जो कि ओ हो गया। अब इसकी प्रॉपर्टी होती है, अगर मान लो ई डी एफ, ओके, तो ये हमने मान ली, तो इसकी प्रॉपर्टी होती है कि जब भी आपको सरकम सेंटर यानी परिकेंद्र दिया हुआ तो ये वाला और ये वाला और ये वाला, ये तीनों ही जो है वो ये बराबर होती हैं, याद रखना। ये भुजा दी हुई है ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी, ओके, तो याद रखना। अब आपको दिया हुआ है ओ ए बराबर आठ दिया हुआ है, ओ बी पूछा है, तो जाहिर सी बात है ये भी हमारा आठ ही होगा। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा एट सेंटीमीटर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है इस क्वेश्चन में कि 15 मीटर 17 सेंटीमीटर लंबे और 9 मीटर 2 सेंटीमीटर चौड़े कमरे की छत है बनाने के लिए 41 सेंटीमीटर फलक वाली न्यूनतम कितनी वर्गाकार टाइल की आवश्यकता पड़ेगी। कोई छत है ये, ठीक है, तो इसकी लंबाई जो दी हुई है वो दी हुई है पंद्रह मीटर सत्रह सेंटीमीटर, ठीक है, और जो चौड़ाई दी हुई है वो नौ मीटर दो सेंटीमीटर दी हुई है। तो सबसे पहले ये जो दी हुई है ना पंद्रह मीटर सत्रह सेंटीमीटर और नौ मीटर दो सेंटीमीटर, तो इनको क्या करना है, हमें एक पहले यूनिट में कन्वर्ट करनी पड़ेगी। अब देखिए हमारी जो फलक दी हुई है वो इकतालीस सेंटीमीटर दी हुई है, तो जाहिर सी बात है हम इकतालीस सेंटीमीटर में ही कन्वर्ट करेंगे। तो सेंटीमीटर में हम सभी को कन्वर्ट कर लेंगे। एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, तो पंद्रह सौ ये हो जाएगा सेंटीमीटर, सत्रह और जो है वो जोड़ेंगे इसमें तो पंद्रह सौ सत्रह ये हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से नौ सौ और प्लस टू सेंटीमीटर तो नौ सौ दो सेंटीमीटर ये हो जाएगा। तो अब हमें पता पड़ जाएगा कि जो छत है पूरा उसका एरिया हमें पता पड़ जाएगा, और जो फलक है वो कितनी है, इकतालीस सेंटीमीटर की। तो ये जो है वो इकतालीस सेंटीमीटर की वर्गाकार में है, याद रखना। तो ये इकतालीस है तो ये भी इकतालीस होगी। तो जाहिर सी बात है इसका इसका हमें एरिया निकालना पड़ेगा, क्योंकि एरिया हमें क्यों निकालना है कि ये छत है तो इसमें जो टाइल्स लगेंगी ना तो वो वर्गाकार लगेंगी, मतलब यहाँ पे भी ये ओके, तो ये तो ये एरिया घिर रही है, याद रखना। तो इसीलिए हम एरिया जो है वो निकालेंगे सभी का। तो यहाँ से हमें पता पड़ गया कि टोटल जो है वो छत का एरिया कितना हो जाएगा, पंद्रह सत्रह इंटू नौ सौ दो, क्योंकि रेक्टेंगल का जो एरिया होता है वो लंबाई गुणा चौड़ाई होता है। अब हम इसे डिवाइड कर देंगे, जिससे हमें पता पड़ जाएगा कि जो फलक है वो कितनी हमें ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, कितनी आवश्यकता पड़ेगी टाइल्स की। तो इकतालीस इंटू इकतालीस, इकतालीस इंटू इकतालीस क्यों किया, क्योंकि वो वर्गाकार है, जो कि वर्ग का क्षेत्रफल होता है ए स्क्वायर, तो भुजा दोनों बराबर हैं तो ए स्क्वायर हमने कर दिया। अब यहाँ से देखिए आपको लग रहा होगा कि भाई इसका मल्टीप्लाई या डिवीजन कैसे करेंगे, ये तो काफ़ी बड़ा है। तो कुछ नहीं है, ऑप्शन देखिए यहाँ पर सभी के यूनिट डिजिट अलग दिए हुए हैं, दो छः आठ चार, ठीक है। बस हम यूनिट डिजिट से जो है वो इसको सॉल्व करेंगे। तो देखिए इसका यूनिट डिजिट कितना आ रहा है, सात यहाँ पर है, दो यहाँ पर है, तो चौदह यानी चार यूनिट डिजिट ऊपर आ रहा है। और यहाँ से देखिए इकतालीस इंटू इकतालीस, तो एक इसका एक इसका, तो एक आएगा, तो एक यहाँ पर ऊपर चार है, तो एक से हम किस में मल्टीप्लाई करें जिससे कि चार आए, तो चार का मल्टीप्लाई करेंगे तभी तो चार आएगा। तो हमें यूनिट डिजिट मिल गया कि चार आना चाहिए आंसर में। तो आप देखिए यहाँ पर एक ही ऑप्शन ऐसा दिया हुआ है जिसका यूनिट डिजिट दिया हुआ है चार, जो कि आठ सौ चौदह है। तो बस यही हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये यूनिट डिजिट से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो बड़े बड़े क्वेश्चन हैं, अगर आपको मल्टीप्लिकेशन में डिवीजन में बहुत सारी प्रॉब्लम हो रही हो तो यूनिट डिजिट देख लिया करो, ऑप्शन देख लिया करो, उसके हिसाब से क्वेश्चन को मूव किया करो। ओके, तो इसका आंसर आ जाएगा फोर्थ ऑप्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर क्या बोला गया है कि x plus one upon x बराबर पाँच दिया हुआ है और हमें वैल्यू निकालनी है six x plus x square, six x upon x square plus x plus one. तो देखिए यहाँ पर ये दिया हुआ है। अब मैं इसमें क्या करने वाला हूँ, अगर मैं इसमें से x कॉमन ले लेता हूँ तो हमें देखिए कुछ चीज़ें पता पड़ जाएंगी। तो मैं अगर यहाँ से x कॉमन लेता हूँ तो यहाँ से ये पावर हट जाएगी, यहाँ से ये x चला जाएगा, तो यहाँ पर वन आ जाएगा और अपॉन में x यहाँ पे आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे x नहीं है, तो x हमने यहाँ पर कॉमन ले लिया। तो देखिए x से x ये कट जाएगा। अब हमें पता पड़ गया कि six upon x plus one upon x plus one plus one upon x हो गया। तो यहाँ से six upon x plus one plus one upon x. अब देखिए यहाँ पर हमें वैल्यू जो दी हुई है वो x plus one upon x की दी हुई है पाँच। तो यहाँ पर देखिए इनको इनको दोनों को अगर मैं साथ लिख लूँ तो हमें पता पड़ जाएगा कि x plus one upon x बराबर कितना दिया हुआ है पाँच। तो इन दोनों की जो वैल्यू मिला के दी हुई है वो पाँच दी हुई है और एक ही है, तो कितनी हो जाएगी, जोड़ेंगे पाँच में एक छः हो जाएगी। तो सिक्स अपॉन सिक्स बराबर कितना हो जाएगा, एक जो है इसका आंसर आ जाएगा, यानी फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये वाला क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि किसी गोलक और अर्धगोलक की त्रिज्या समान है तो उनके कुल पृष्ठ के क्षेत्रफल का अनुपात निकालना है। तो इसमें भी आपको फॉर्मूला याद रखना है। जितनी भी मेंसुरेशन के क्षेत्रमिति के जो क्वेश्चन होते हैं उनके लिए आपको फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है याद रखना। तो बिना आप फॉर्मूला के सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो फॉर्मूला बहुत ज़रूरी है। तो देखिए फॉर्मूला क्या होता है, गोलक का जो है वो स्फीयर है उसका टोटल जो सरफेस टोटल क्षेत्रफल होता है वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर. और अर्धगोले का कितना होता है, अगर अर्धगोले की हम बात करें तो इसका होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. अब दोनों की त्रिज्या हमें समान दी हुई है तो हमें कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से ये त्रिज्या कट जाएगी, इससे ये कट जाएगा, तो आंसर कितना निकला चार बटा तीन। तो बस यही हमारा फोर्थ जो है इसका आंसर हो जाएगा, आगे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये थे आई होप आपको आज के क्वेश्चन, आई होप सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। और आप थोड़ा सपोर्ट किया करो, आपका कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता है तो इसलिए मुझे भी अच्छा नहीं लगता, मुझे भी मोटिवेट की ज़रूरत होती है। तो फिर आप बोलते हो कि क्लास बंद हो गई है या आ नहीं रहे वीडियो, तो आप थोड़ा सपोर्ट कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िए। ओके, और जो भी साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करना, जिसके माध्यम से आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। और आप मुझसे इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो वहाँ पर हम जी के करंट अफेयर्स बाकी सब चीज़ें अपडेट करते रहते हो, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आप ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching the video, have a nice day.